Hello guys, मेरे पास है Tecno Pova 5। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसका डिजाइन कितना औसम है दोस्तों। फोन देखने में काफी प्यारा सा लगता है। इसका डिजाइन जैसे अच्छा है, इसमें अच्छा अच्छा फीचर्स भी है। आज इस वीडियो में इसका कुछ हिडन फीचर्स या tips and tricks मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इसमें फ्लोटिंग विंडोज का फीचर्स है, आप कोई भी एप्लीकेशन को फ्लोटिंग विंडोज में ओपन कर सकते हो। इसके लिए पहले आपको ऐप को ओपन करना होगा, यहाँ पर रिसेंट ऑप्शन में टैप करना होगा। यहाँ पर फ्लोटिंग विंडोज का शॉर्टकट है, यहाँ पर टैप करना होगा। ऐप जो है फ्लोटिंग विंडोज में ओपन हो जाएगा। स्क्रीन का साइज को आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। इसको अगर आप चाहते हो तो छोटा करके यहाँ पर आप साइड बार में रख के फुल स्क्रीन में आप काम कर सकते हो, जब मर्जी होगा। यहाँ पर आप फ्लोटिंग विंडोज में ओपन कर सकते हो ऐप को। इसको डिसेबल करने के लिए यहाँ पर क्रॉस बटन पर टैप करना होगा, डिसेबल हो जाएगा। इसमें ऐप लॉक का फीचर्स है, आप कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर ऐसे लॉक लगा सकते हो। इसके लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर प्राइवेसी में आना होगा, प्राइवेसी प्रोटेक्शन दिखाई देगा। ऐप लॉक है, पहला आपको पासवर्ड वगैरह क्रिएट कर लेना है, उसके बाद आप किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर लॉक लगा सकते हो। मेरे फोन की होम स्क्रीन में जो सारी फोल्डर है छोटा है, लेकिन एक फोल्डर बहुत बड़ा है और इसमें ढेर सारी फीचर्स भी मिलता है दोस्तों। आपकी डेली रूटीन में जो सारा काम रहता है उसको आप शेड्यूल करके नोटिफिकेशन अलर्ट के लिए यहाँ पर रख सकते हो। यहाँ पर ढेर सारी ऑप्शन मिलता है, तो ऐसे फैसिलिटी को यूज करने के लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर स्पेशल फंक्शन में आना होगा, इंटेलिजेंस फैसिलिटीज है, यहाँ पर टैप करना होगा। यहाँ पर जो सजेशन ऑप्शन है, यहाँ पर है ढेर सारी शॉर्टकट, तो आप एक एक शॉर्टकट को यहाँ पर आप यूज कर सकते हो। इस फोन में आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो, तो ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करने के लिए आपको डायलर में टैप करना होगा। अब सेटिंग्स के आइकन में टैप करना होगा, यहाँ पर ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स है, इसको आपको ऑन कर लेना है। हाँ जी दोस्तों, इस फोन में भी वर्चुअल रैम का फीचर्स है। मेरे पास 8GB 128GB variant है। मैं चाहता हूँ तो और 8GB RAM को बढ़ा सकता हूँ, मेरा टोटल 16GB RAM हो जाएगा। इसके लिए मुझे आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ स्पेशल फंक्शन में आना होगा और यहाँ पर मेम फंक्शन है दोस्तों, यहाँ पर मेम फंक्शन को ऑन कर लेना है। यहाँ पर सेट वर्चुअल रैम में अब आप टू 8GB RAM को बढ़ा सकते हो। इस फोन में आप यूट्यूब का जो वीडियो है स्क्रीन ऑफ करके प्ले कर सकते हो। इसके लिए आपको सबसे पहले आना होगा सीधा सेटिंग्स में और यहाँ पर स्पेशल फंक्शन में आना होगा। यहाँ पर वीडियो असिस्टेंट दिखा देगा, यहाँ पर टैप करना है, तो यहाँ पर वीडियो असिस्टेंट को ऑन कर लेना है और यहाँ पर यूट्यूब को ऑन कर लेना है। इसके बाद आपको आना होगा सीधा यूट्यूब पर और यहाँ पर आपका मनपसंद म्यूजिक या वीडियो को आप प्ले कर लीजिए। राइट साइड से स्वाइप एंड होल्ड करोगे तो यहाँ पर बहुत सारी शॉर्टकट खुलकर आता है। तो यहाँ पर है प्ले इन the background, यहाँ पर टैप करना होगा, आपका स्क्रीन ऑफ हो जाएगा और बैकग्राउंड में जो है म्यूजिक प्ले होगा। आप यहाँ पर सुन सकते हो म्यूजिक प्ले हो रहा है मेरे फोन में। जब आप फोन को ऑन करोगे ये जो ऑप्शन है ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाएगा। इसमें साइड बार का फीचर्स मिलता है दोस्तों, आप राइट साइड से या लेफ्ट साइड से स्वाइप एंड होल्ड करोगे तो यहाँ पर साइड बार खुलकर आता है। आप जो जो एप्लीकेशन या शॉर्टकट को ज्यादा यूज करते हो तो यहाँ पर आप साइड बार में रख सकते हो। इसके लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, या स्पेशल फंक्शन में आना होगा। यहाँ पर स्मार्ट पैनल दिखाई देगा दोस्तों, इसको आपको ऑन कर लेना है। यहाँ पर ढेर सारी फीचर्स है, आपकी मर्जी से शॉर्टकट को आप यूज कर सकते हो। अब देख सकते हो मेरे फोन में इंटरनेट स्पीड मीटर ऑन है। इसको ऑन करने के लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में आना होगा और यहाँ पर स्टेटस बार है टैप करना होगा। सो इंटरनेट स्पीड है, इसको आपको ऑन कर लेना है।
जब आप इंटरनेट के साथ कनेक्ट हो गए, यहाँ पर स्टेटस बार में कितना स्पीड देगा वो दिखाई देगा। इसमें भी ऐप क्लोन का फीचर्स है, आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, या प्राइवेसी में आना होगा, प्राइवेसी प्रोटेक्शन दिखाई देगा। ऐप ट्विन है दोस्तों, जो ऐप क्लोन है उसका नाम टेक्नो ने ऐप ट्विन रखा है। जो सारी ऐप ऐप क्लोन को सपोर्ट करता है, क्योंकि ऐप ट्विन को सपोर्ट करता है, उसको आप ट्विन करके इस फोन में यूज कर सकते हो। इस फोन की फ्रंट साइड में एलईडी फ्लैश लाइट मिलता है, उसको ऑन करने के लिए यहाँ पर फ्लैश लाइट का जो आइकन है यहाँ पर टैप करना होगा और यहाँ पर फ्रंट फ्लैश दिखाई देगा दोस्तों। आप सिंगल टैप में फ्रंट फ्लैश को ऑन कर सकते हो। 360 डिग्री फ्लैश लाइट है, आप सेम टाइम में बैक फ्लैश लाइट और फ्रंट फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हो। इसमें वाईफाई टेथरिंग का फीचर्स है, मेरा वाईफाई ऑन है, मैं हॉटस्पॉट को ऑन कर रहा हूँ, वाईफाई डिसेबल नहीं हो रहा है। तो इस ऑप्शन के जरिए अब आपका वाईफाई का पासवर्ड को ना शेयर करके इस डिवाइस के जरिए दूसरा कोई डिवाइस को आप इंटरनेट शेयर कर पाओगे। इस फोन में व्हाट्सएप के रिलेटेड ढेर सारी शॉर्टकट और फीचर्स भी मिलता है। आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर स्पेशल फंक्शन में आना होगा और यहाँ पर सोशल टर्बो दिखाई देगा। इस सोशल टर्बो में है ढेर सारे फीचर्स। पहला जो फीचर्स है वॉइस चेंजर। आप व्हाट्सएप में वॉइस चेंज करके बात कर सकते हो या वॉइस एसएमएस सेंड कर सकते हो। अगर आप व्हाट्सएप पर ज्यादा वीडियो कॉल करते हो तो वीडियो में ब्यूटी मोड को आप अप्लाई कर सकते हो, वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हो। जब आप व्हाट्सएप में बात कर रहे हो यहाँ पर वॉइस रिकॉर्ड का फीचर्स भी दिया है, यहाँ पर पीक मोड का फीचर्स भी दिया है। उसी के साथ यहाँ पर स्टिकर को आप तैयार भी कर सकते हो। आप चाहते हो जब आपके फोन में व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन या कॉल वगैरह आए, आपका फ्लैश लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट कर दे, तो यहाँ पर फ्लैश लाइट नोटिफिकेशन है, इसको आपको ऑन कर लेना है। आप इतने देर से वीडियो देख रहे हो, आपको एक बोनस टिप्स तो मिलना चाहिए। सेल्फी कैमरे के आसपास में येलो कलर का लाइट है, जो लाइट है हर टाइम ऑन रहता है। मैं यहाँ पर सारे एप्लीकेशन को ऑन कर रहा हूँ, लाइट ऑफ नहीं हो रहा है। आप आपके फोन में इस लाइट को भी ऑन कर सकते हो। इसके लिए कुछ स्टेप्स को आपको फॉलो करना होगा। पहला, आप मेरा डिस्क्रिप्शन को चेक करिए, एक एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मिलेगा। इसका जो नाम है रिंग रिंग एप्लीकेशन। बहुत ही छोटी एमबी का एप्लीकेशन है, सिंगल क्लिक में डाउनलोड हो जाता है। तो अब इसको जल्दी से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। आगे का जो सारा सेटिंग्स है मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझा देता हूँ। जब आप पहली बार इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, इसका होम स्क्रीन सेटिंग्स कुछ ऐसे दिखाई देगा। यहाँ पर एक बटन है, इसको आपको ऑन कर लेना है। ऑन करने के साथ साथ यहाँ पर राइट साइड में एक सर्किल आ जाएगा। उस सर्किल को इस कंट्रोलर के जरिए सेल्फी कैमरे के आसपास में लेकर आना होगा। ये अगर अच्छी तरीके से फिट नहीं होता है तो ऊपर की तरफ जो बार है उसको अप एंड डाउन करके आप फिट कर सकते हो। यहाँ पर आपका फेवरेट कलर को आप सेट कर सकते हो। ऐसे भी यहाँ पर कलर में टैप करके कुछ प्रीसेट कलर यहाँ पर रहता है। यहाँ से मैं येलो कलर को सेट कर लेता हूँ। इसके बाद ओके पर क्लिक कर देता हूँ। आउटर कलर में यहाँ पर प्रीसेट में आकर येलो कलर को सेट करके ओके पर क्लिक कर देता हूँ। तो मेरा काम जो यहाँ पर खत्म हो जाता है। ये जो लाइट है वो हर टाइम ऑन रहेगा, जितना मर्जी आप एप्लीकेशन को ओपन करो भाई लाइट ऑफ नहीं होता है, जो देखने में काफी प्यारा सा लगता है। तो क्या सोच रहे हो, जल्दी से जाओ इस रिंग रिंग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, डिस्क्रिप्शन पर लिंक है। इस फोन में स्क्रीनशॉट लेने के लिए बहुत सारा शॉर्टकट है।
आप वॉल्यूम का डाउन बटन और पावर बटन को सेम टाइम में प्रेस करके यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आप थ्री फिंगर को डाउन करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इस फोन की साइड बार में स्क्रीनशॉट का शॉर्टकट है, यहाँ पर आप टैप करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में भी स्क्रीनशॉट का शॉर्टकट है, यहाँ पर आप टैप करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर आप चाहते हो डिस्प्ले का स्पेसिफाइड एरिया का स्क्रीनशॉट लेने के लिए तो आपको थ्री फिंगर को ऐसे टैप एंड होल्ड करके रखना होगा। इसके बाद आप एरिया को सिलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पर सेव ऑप्शन में क्लिक करिए, स्क्रीनशॉट हो जाएगा। ये सारी ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में आना होगा, माइक्रो इंटेलिजेंस है, यहाँ पर टैप करना है और यहाँ पर स्क्रीनशॉट है, यहाँ पर जो सारा ऑप्शन है इसको आपको ऑन कर लेना है। इस फोन में सिक्योरिटी रिलेटेड दो कमाल के फीचर्स मिलता है जो मुझे बहुत ज्यादा यूजफुल लगा है। पहला जो फीचर्स है दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इसका शॉर्टकट जो है थेफ्ट अलर्ट। तो इस ऑप्शन को ऑन करने के बाद क्या होगा, तो इस ऑप्शन को अगर आप ऑन करते हो तो जब आपका फोन चार्जर से डिस्कनेक्ट होगा एक अलार्म बजेगा। बहुत बार ऐसे होता है हम लोग ट्रैवल करते और फोन को चार्ज में लगाकर बुक्स या न्यूज़पेपर पढ़ते, जब आपका फोन चार्जर से डिस्कनेक्ट होगा एक अलार्म बजेगा और आपका जो ध्यान है वो पूरी की पूरी फोन की तरफ आएगा, आपका फोन चोरी होने से बच सकता है। सेकंड जो फीचर्स है पीक प्रूफ, इसके लिए आपको आना होगा सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में आना होगा और यहाँ पर पीक प्रूफ दिखाई देगा। इसको ऑन करने के साथ साथ आप देख सकते हो डिस्प्ले के चारों तरफ जो है वो ब्लैक हो चुका है। ये कुछ एरिया है जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ब्लैक को आप यहाँ पर हल्का कर सकते हो और डीप भी कर सकते हो और स्क्रीन का साइज को आप छोटा और बड़ा भी कर सकते हो। बहुत बार ऐसे होता है दोस्तों, हम लोग भीड़ इलाके में रहते हैं और प्राइवेट में कुछ काम वगैरह करना चाहते हैं, हम लोग नहीं चाहते हैं पास में बैठा हुआ आदमी हमारे स्क्रीन में देखे हम क्या काम कर रहे हैं, तो इसके लिए ये फीचर्स बहुत ज्यादा यूजफुल है। हमारे फोन में बहुत सारी एप्लीकेशन इंस्टॉल रहता है, बहुत बार ऐसे लगता है फोन में कुछ स्पेसिफाइड एप्लीकेशन है जो बैकग्राउंड में इंटरनेट को यूज करता है और रैम को यूज करता है, इसकी वजह से इंटरनेट का स्पीड स्लो होता है और रैम यूज होने की वजह से फोन बहुत ज्यादा स्लो हो जाता है, हैंग वगैरह करता है। तो इसके लिए इस फोन में डिफॉल्ट एक फीचर्स दिया है दोस्तों, फ्रीजर करके। तो यहाँ पर आप उस एप्लीकेशन को यहाँ पर आप ऐड कर दीजिए। जब आप ऐप को मिनिमाइज करोगे बैकग्राउंड में इंटरनेट को यूज नहीं करेगा और रैम को भी यूज नहीं करेगा, इसकी वजह से आपका फोन बहुत ज्यादा फास्ट हो जाएगा। ये फोन लेटेस्ट एंड्रॉइड 13 में रन हो रहा है, इसलिए तो इसमें ढेर सारी वॉलपेपर मिलता है दोस्तों। आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, पर्सनलाइजेशन में आना होगा और यहाँ पर आपको ढेर सारे स्टिकी वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। अगर आप चाहते हो तो यहाँ पर आप ऑनलाइन से वॉलपेपर को डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर ढेर सारी वॉलपेपर मिलता है, आप फ्री में डाउनलोड करके आपके फोन में अप्लाई भी कर सकते हो। आप चाहते हो जब आपके फोन में इनकमिंग कॉल आए, रिंगटोन के साथ साथ आपका फोन वाइब्रेट करना स्टार्ट करते, तो इसके लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में आना होगा और यहाँ पर देखा देगा वाइब्रेट फॉर कॉल्स, इसको आप ऑलवेज वाइब्रेट कर दीजिए। अब आपके फोन को ज्यादा सिक्योर करने के लिए सिक्योर कीबोर्ड को आप यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको आना होगा सीधा सेटिंग्स में, प्राइवेसी में आना होगा, प्राइवेसी प्रोटेक्शन में देखा देगा सिक्योर कीबोर्ड, तो इस ऑप्शन को आप ऑन कर लीजिए दोस्तों। बहुत बार ऐसे होता है हम लोग पासवर्ड वगैरह डायल करते हैं और पास में बैठा हुआ आदमी को पता चल जाता है इजीली हमारा पासवर्ड क्या है। इस सिक्योर कीबोर्ड को अगर आप यूज करते हो तो हर बार कीबोर्ड का जो डायल नंबर है वो अलग हो जाएगा, यहाँ पर सारे लेटर जो है वो अलग हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाएगा, इसकी वजह से किसी को पता नहीं चलेगा आपका एक्यूरेट पासवर्ड क्या है। आप देख सकते हो इस फोन को मैं नेविगेशन बटन पर यूज कर रहा हूँ। अगर आप चाहते हो तो इसको आप फुल स्क्रीन में क्योंकि जेस्चर्स में यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको आना होगा सीधा settings में, यहाँ पर सिस्टम में आना होगा, सिस्टम नेविगेशन दिखाई देगा, यहाँ पर 3 बटन नेविगेशन है। आप जेस्चर्स नेविगेशन को सिलेक्ट करके इस फोन को आप फुल स्क्रीन में यूज कर सकते हो और इसका जेस्चर्स बहुत ज्यादा स्मूथ है, आप यहाँ पर देख लीजिए। आपके फोन में बहुत सारी एप्लीकेशन है, आप चाहते हो किसी भी एप्लीकेशन का जो नोटिफिकेशन आता है उसको ऑफ करने के लिए तो आपको आना होगा सीधा settings में या फिर नोटिफिकेशन सेंटर में आना होगा। आपके फोन में जो जो एप्लीकेशन इंस्टॉल है यहाँ पर दिखाई देगा, उसका नोटिफिकेशन को आप ऐसे सिंगल क्लिक में डिसेबल कर सकते हो कि ऑफ कर सकते हो। दोस्त ये तो था कुछ फीचर्स जो Tecno Pova 5 Pro में देखने को मिलता है। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी हेल्पफुल लगा है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। हो सके तो ये वीडियो आपके दोस्त के साथ भी शेयर कर देना, आपको दोस्त को पता चलेगा Tecno Pova 5 में क्या क्या फीचर्स मिलता है।